मेरे प्यारे देश्वासियों नमस्कार आज आपसे मन की बाद एक ऐसे समय कर रहा हूँ जब कोरोना हम सभी के धैरिय, हम सभी के दुख बरदास करने की सीमा की परिशा ले रहा है। बहुत से अपने हमें असमय छोड़ कर चले गए हैं। कोरोना की पहली वेव का सभलता पूर्वक मुकाबला करने के बाद देश हौसले से भरा हुआ था, आत्मोईश्वास से भरा हुआ था। लेकिन इस तुफान ने देश को जगजोर दिया है। साथियों, बीते दिनों इस संकट से निपटने के लिए, मेरी अलग-लग सेक्टर्स के एक्सपर्स के साथ, देशेजग्यों के साथ, लंबी चर्चा हुई है। हमारी फार्मा इंडिस्ट्री के लोग हों, वैक्शिन मेगनिफेक्चरर्स हों, आक्सिजन के प्रोडक्शन से जुड़े लोग हों, या फिर मेडिकल फिल्ट के जानका, उन्होंने अपने महतोपुन सुझाओ सरकार को दिये हैं। इस समय हमें इस लड़ाई को जीतने के लिए एक्सपर्स और वेज्ञानिक सलहा को प्रात्मिक्ता देनी हैं। राज सरकार के प्रयत्नों को आगे बढ़ाने में भारत सरकार पूरी शक्ती से जुटी हुई हैं। राज सरकारे भी अपना दाईत्नों निभाने की पूरी कोशिश कर रही हैं। साथियों कोरोना के खिलाब इस समय बहुत बड़ी लड़ाई देश के डॉक्टर और हेल्थ वरकर्स लड़ रहे हैं। पिछले एक साल में उन्हें इस बिमारी को लेकर हर तरह के अनुभव भी हुए हैं। हमारे साथ इस समय मुंबई से प्रसिद्ध डॉक्टर स्वशांग जोसी जुड रहे हैं। डॉक्टर स्वशांग जी को कोरोना के इलाज और इस से जुड़ी रिसर्च का बहुत जमीनी अनुभव हैं। वो इंडियन कॉलेज ऑफ फिजिशन के डीन भी रह चुके हैं। आईए बात करते हैं डॉक्टर स्वशांग से। नमस्कार डॉक्टर स्वशांग जी। नमस्कार सर। अभी कुछ दिन पहले ही मुझे आपसे बात करने का अउसर मिला था। आपके विचारों के इस पश्टा मुझे बहुत अच्छी लगी थी। मुझे लगा देश के सभी नागरिकों को आपके विचार जानने चाहिए। जो बाते सुनने में आती हैं उसी को मैं एक सवाल के रूप में आपके सामने प्रस्तुत करता हूँ। आप लोग इस समय दिन रात जीवन रक्षा के काम में लगे हुई हैं। सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कि आप सेकंड वेव के बारे में लोगों को बताएं। मेडिकली ये कैसे अलग हैं और क्या-क्या सावधानी जरूरी हैं। धन्यवाद सर, ये दूसरी बाड़ आई है, ये तेजी से आई है। तो जितनी पहली बाड़ती उससे ये वाइरस ज्यादा तेज चल रहा है। लेकिन अच्छी बात ये है कि उससे ज्यादा रफ्तार से रिकवरी भी है। और मुत्युदर काफी कम है। इसमें दो-तिन फरक है। पहली तो ये युवावों में और बच्चों में भी थोड़ा दिखाई दे रहा है। उसके जो लक्षण है, पहले जैसे लक्षण थे, सास चड़ना, सुका खासी आना, बुखाराना, ये तो सब है। पर उसके साथ थोड़ा गंद जाना, स्वाच चला जाना ये भी है। और लोग फुड़े भाईबीत हुए, भाईबीत होने की बिल्कुल जरूरत नहीं है। अजसी 90% लोगों में इसमें कोई भी लक्षण नहीं दिखाई देते हैं। ये Mutation, Mutation जो बोलते हैं कबराने की बात नहीं है। य ये Mutation होते रहते हैं, जैसे हम कबडे बदलते हैं, वैसे वाइरस भी अपना रंग बदल रहा है। तो इसलिए बिल्कुल डरने की बात नहीं है। πर ये वेव पम पाल कर देंगे। वेव आती जाती है और ये वाइरस आते जाते रहता है तो यही अलग-अलग लक्षने हैं और मेडिकली हमको सतर करेना चाहिए एक चौदा से 21 दिन का ये कोविड का टाइम टेबल है इसमें वैद्य की असे ला लेना चाहिए डक्र ससांक मेरे लिए भी आपने जो अनालेसिस बताया बड़ा इंटरस्टिंग है मुझे कई चीठियां मिली है जिसमें ट्रिट्मेंट के बारे में भी लोगों की बहुत सी आशंका है कुछ दवाओं की मांग बहुत जादा है इसलिए मैं चाहता हूँ कि कोविड के ट्रि लोग बहुत देरी से चालू करते हैं और अपने आप बीमारी से दब जाएंगी यह भरोसे पे रहते हैं और मोबाइल पे आने वाले बातों पे भरोसा रखते हैं और अगर सरकारी डी हुई सूचना का पालन करें तो यह कटनाई का सामना नहीं आता है तो कोविड में जो clinical protocol है उसमें तीन प्रकार की तीवरता है हलका या mild COVID, मध्यम या moderate COVID और तीवर COVID जो severe COVID बोलते हैं इसके लिए हैं तो जो हलका COVID है उसके लिए तो हम oxygen का monitoring करते हैं, pulse का monitoring करते हैं, उखार का monitoring करते हैं, उखार बढ़ जाता है तो कभी-कभी paracetamol जैसी दवाई का इस्तमाल करत जो moderate COVID होता है, मध्यम COVID होता है या तीवर COVID होता है, तो वहिद्यकिया अपने डॉक्टर के साथ संपर करना बहुत जरूरी है, सही और सस्ती दवाई available है, जिसमें steroid जो है जान बचा सकती है, जो inhalers दे सकते हम, टैबलेट दे सकते हम, और उसके साथ ही पराणवायू जो oxygen है वो देना पड़ता है, और इसके लिए छोटे-छोटे इलाज है, लेकिन अक्सर क्या हो रहा है, कि एक नई experimental दवाई है, जिसका नाम है Remdesivir, यह दवाई से एक चीज़ जरूर होती है, कि अस्पताल में 2-3 दिन कम रहना पड़ता है, और clinical recovery में थोड़ी सी उसकी एड़ हो है, जो हस्पताल में भरती होते है, और डॉक्टर जब बताते हैं तब ही लेना चाहिए, तो यह बहुत जरूरी है सब लोगों को समझना, हम प्राणायम करेंगे, हमारे शरीर के जो लंग से उसको थोड़ा expand करेंगे, और जो हमारी खून पतली करने वाली जी injection आती है, जि जो मंगी मंगी दवाई है, उसके पीछे दोड़ने की कोई जरूरत नहीं है सर, अपने पास अच्छे इलाज चालो है, प्राणवाई ऑक्सिजन है, वेंटिलेटर की भी सुहिया है, सब कुछ है सर, और कभी-कभी यह दोगों में ही देनी चाहिए, तो इसके लिए बहुत ट्रीट्मेंट प्रोटोकल से मरीज ठीक हो रहे सर, डॉक्टर सशांक, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, डॉक्टर सशांक ने जो जानकरिया हमें दी, वो बहुत जरूरी है, और हम सब के काम आएगी, साथियों, मैं आप सब से आगरह करता हूँ, आपको अगर कोई भ उनसे फोन से संपर्क करके सलहा लीजिए, मैं देख रहा हूँ कि हमारे बहुत से डॉक्टर खुद भी जिम्मेदरी उठा रहे हैं, कई डॉक्टर सोशल मीडिया के जरिये लोकों को जानकरी दे रहे हैं, फोन पर, वाटसेप पर भी कांसिलिंग कर रहे हैं, कई हॉस्पि मेरे साथ स्री नगर से डॉक्टर नावीद नजिर शा जुड़ रहे हैं, डॉक्टर नावीद स्री नगर के गवर्मेंट मेडिकल कॉलेज में प्रोफेसर हैं, नावीद जी अपनी देखरेक में अनेकों कोरोना पेशन्स को ठीक कर चुके हैं, और रमजान के इस पवित्र माह में, डॉक्टर नावीद अपना कार्य भी निभा रहे हैं, और उन्होंने हमसे बात्तीत के लिए समय भी निकाला है, आएए, उनिसे बात करते हैं, नावीद जी नमस्कार, डॉक्टर नावीद, मन की बात के हमारे स्टोताओं इस मुश्किल समय में पैनिक पेला हॉस्पिटल डेजिगनेट हुआ एज कोविड हॉस्पिटल वो हमारा सीडी हॉस्पिटल था जो मेडिकल कॉलेज के अंडर में आता है तो उस ताइम एक खोफ का माहौल था लोगों में तो था ही वो समझते थे शायद कोविड का इंफेक्शन किसी को हो जाता है तो एक डेट सेंटेंस माना जाएगा ये और ऐसे ही जो हमारे हॉस्पिटलों में डॉक्टर राइवान या पैरेमेडिकल स्टाफ काम करते थे उन में भी एक खोफ का माहौल था कि हम इन पेशिंस को कैसे फेस करेंगे है वो भी सेफ रह सकता है और आगे आगे जब भी हम देखते के तो ये मरीज जो कुछ लोग बिमार थे कुछ एस्मिटमेटिक थे यानि कि हमें कोई बिमारी के कोई लक्षन नहीं थे हमने देखा कि करीब करीब 95% से ज्यादा जो मरीज है वो खुद विदाउट इनी मेड भी ठीक हो जाते हैं तो वक्त जैसे गुजरता गया तो लोगों में जो कोरोना का एक डर था वो बहुत कम हो गया आज की बात जो हम ये सेकंड वेव जो इस ताइम हमारी आई है इस कोरोना में इस ताइम भी हमें पैनिक होने की जरूरत नहीं है इस मौके पे भी हम अगर जो प्रिटेक्टिव मेजिर्स हैं जो अगर उन पे हम अमल करेंगे जैसे मास्क पहनना हैंड सेन्टाइजर का यूज करना इसकी अलावा फिजिकल डिस्टन्स मेंटेन करना या सोशल गैदरिंग हम अवाइड करें तो हम अपना रोजमर्रा का काम भी बखो भी जबा सकते हैं और इस बिमारी से प्रिटेक्शन भी खा सकते हैं डक्र नावेड वैक्सिन को लेकर भी लोगों के कई सारे सवाल हैं जैसे कि वैक्सिन से कितनी सुरुक्षा मिलेगी वैक्सिन के बाद कितना आस्फस्त रह सकते हैं आप कुछ बात इसमें बताएं तो सुरताओं को बह तो हम इस बीमारी को फाइट दो ही चीजों से का सकते हैं एक तो प्रोटिक्टिक्टिव मेजर और हम पहले से ही कह रहे थे कि अगर कोई effective vaccine हमारे पास आए तो वो हमें इस बीमारी से निजात द्ला सकता है और हमारे मलगे में दो vaccine इस time available है कोवेक्सिन है, कोवेशियल्ड है जो यहें पे बना हुआ वैक्सिन है और कमपनीज भी अपनी जो उन्होंने ट्राइल्स की हैं तो उसमें भी देखा गया है कि इसकी एफिकेसी जो है वो 60% से जादा है अगर हम जुमो कश्मीर की बात करें हमारी यूटी में अभी तक 15 से 16 लाग तक लोगों ने अभी ये वैक्सिन लगाया है हाँ सोशल मीज़े में काफी इसके जो मिसकंसेप्शन या मिट्स इसमें आये थे कि यह यह साइड इफेक्ट्स हैं अभी तक हमारे जो भी यहां पे वैक्सिन लगे है ऐसे ही साइड इफेक्ट्स हमने हर मरीज में देखे हैं तो कोई ग्रॉस हमने कोई अड़र्स इफेक्ट नहीं देखा है हाँ और दूसरी बात लोगों में ये भी आशंका थी कि कुछ लोग आफ्टर वैक्सिनेशन यानि वैक्सिन टीका करन के बाद पॉजिट्व होगे इसमें कमपनी से ही गाइड लाइन्स है कि उसमें अगर किसी को टीका लगा है उसके बाद उसको इंफेक्शन हो सकता है वो पॉजिट्व हो सकता है लेकिन जो बिमारी की सिवियर्टी है यानि बिमारी की शिदद जो है उन मरीज़ू में उतनी नहीं होगी यानि कि वो पॉजिटिव हो सकते हैं लेकिन जो बिमारी है वो एक जानलेवा बिमारी उनमें साइब नहीं हो सकती है इसलिए जो भी ये मिस्कंसेप्शन्स हैं वैक्सीन के बारे में वो हमें दिमाग से निकालने चाहिए और जिस जिस की बारी आई क्योंकि एक में से हमारा पूरा मुलूप में जो भी 18 साल से जायत के उमर के हैं उनको वैक्सीन लगाने का प्रेक्रम शुरू होगा तो लोगों से अपील यही करेंगे कि आप आए वैक्सीन लगवाए और आपको भी प्रेटेक्ट करें और और हमारी सोसाइटी और हमारी कमुनिटी इससे प्रेटेक्ट हो जाएगी कोविड 19 के इंफेक्शन से डॉक्टर नावित आपका बहुत-बहुत धन्वात और आपको रमजहान के पवित्र महने की बहुत-बहुत शुपकाम लाए बहुत-बहुत शुपकाम लाए शाथियों करोना की इस संक्रकाल में वैक्सीन की अहम्यत सभी को पता चल रही है इसलिए मेरा आग्रह है कि वैक्सीन को लेकर किसी भी अफ़ा में न आए आप सभी को मालूम भी होगा कि भारत सरकार की तरफ से सभी राज्य सरकारों को फ्री वैक्सीन भेजी गई है जिसका लाप 45 साल की उम्र के उपर के लोग ले सकते हैं अब तो एक मैसे देश में 18 साल के उपर के हर व्यक्ति के लिए वैक्सीन उपलब्द होने वाली है अब देश का कॉर्पोरेट सेक्टर कमपनिया भी अपने कर्मचारियों को वैक्सीन लगाने के अभियान में भागीदारी निभा पाएगी मुझे ये भी कहना है कि भारत सरकार की तरफ से मुप्त वैक्सीन का जो कारकम अभी चल रहा है वो आगे भी चलता रहेगा मेरा राज्यों से भी आगर है कि वो भारत सरकार के इस मुप्त वैक्सीन अभियान का लाप अपने राज्य के जादा से जादा लोगों तक पहुँचाए साथियों हम सब जानते हैं कि बिमारी में हमारे लिए अपने परिवार की देखभाल करना मानसिक तोर पर कितना मुश्किल होता है लेकिन हमारे अस्पतालों के नर्सिंग स्टाप को तो यही काम लगाता कि इतने ही मरीजों के लिए एक साथ करना होता है यह सेवा भाव हमारे समाज की बहुत बड़ी ताकत है नर्सिंग स्टाप द्वारा की जा रही सेवा और परिश्णम के बारे में सबसे अच्छे से तो कोई नर्सी बता सकती है इसलिए मैंने राइपूर के डॉक्टर बी आर अम्बेड कर मेडिकल कॉलेज होस्पिटल में अपनी सेवाए दे रही सिष्टर भावन शीवका आयत्री एंट्रप्राइसस डिस्टिब्यूटर्स फर सब्मेर्सिबल पम्स मीग्रुहा व्यवसाया पारिस्ट्रामि का नेटी अवसरालकू स्पाइरेंड मर्यो कोर्सा सब्मेर्सिबल पम्स मर्यो डिस्टिब्यूटर्स फर्वोटर सौफनर्स हीमजल और वोप्लेस अल्कॉलाइन वोटर पुरिफाइर्स शिवकाहित्री एंट्रप्राइस अरओ सब्सक्राइब करूना के मरीज्जु के साथ अनुभव हो जुरूर बेश्वासी सुनना चाहें कि क। हैं सबसे लंब समय तक होती है बता कि Bei Your Inspilot सबसे पहले मेरी कोविड ड्यूटी लगी तो सबसे पहले मैं अपने फैमिली मेंबर्स को ये कोविड ड्यूटी की बात शेयर करी ये मई की बात है और मैं ये जैसे ही मैंने शेयर किया सब की सब डर गए घबरा गए मुझे कहने लगे की बेटा ठीक से काम करना एक इमोशनल सिचुईशन था सर बीच में जब मेरी बेटी मुझे से पूछी ममा आप कोविड ड्यूटी जा रहे हो तो उसमें बहुत ही जादा मेरे लिए इमो उनसे और जादा घबराए हुए थें कोविड के नाम से सारे पेशन इतना डरे हुए थे सर कि उनको समझ में ही नहीं आ रहा था कि उनके साथ क्या हो रहा है हम आगे क्या करेंगे हम उनके डर को दूर करने के लिए उनसे बहुत अच्छे से हेल्दी इन्वारिमेंट दिये एक साल से इसी काम को कर रहे है है हमें जाने से पहले मुझे नहीं पता था प्रॉब्लम सेखिए और उनका स्टिग्मा दूर किये हैं। तो हम उनको समझाते हैं और जब severity बढ़ जाती थी तब उनका lungs already infected हो चुका रहता था तब उनको ICC ज़रुत रहती थी तब वो आते थी और साथ में उनकी पूरी family आती थी तो ऐसा एकडो केस हमने देखा सर और ऐसा भी ने कि हर एक एज ग्रूप के साथ काम किया सर हमें जिसे चोटे बच्चे थे महिला पुरुष बुजर्ग सारे तरह की patient के सर उन सबसे हमने बात करी तो सब ने कहां कि हम दर की वज़ा से नहीं आपाएं तब का यही हम हमें answer मिल तो हम उनको समझाएं दर कुछ नहीं होता है आप हमारा साथ दीजिए हम आपका साथ देंगे बस आप जो भी प्रोटोकॉल से उसी पॉलो कीजिए बस हम इतना उन्सिक कर पाएं भावना जी मुझे बहुत अच्छा लगा आप से बात करकर के आपने काफी अच्छी जानक भावना जी और नर्सिंग स्टाप के आप जैसे हजारों लाखों भाइब हैं बख खुबी अपना कर्तवे निभा रहें यह हम सभी के लिए बहुत बड़ी प्रेना है आप अपने स्वास्त पर भी खुब ध्यान दीजिए अपने परिवार का भी ध्यान रखिए साथियों हमारे साथ इस समय बेंगलोरू से सिष्टर सुरेखाजी भी जुड़ी हुए हैं सुरेखाजी केशी जंडरल हॉस्पिटल में सीनियर नर्सिंग ऑफिसर है आए उनके अनुभव भी जानते हैं नमस्ते शुरेखाजी I am really proud and honoured sir to speak to Prime Minister of our country. So Rekhaji, you along with all fellow nurses and hospital staff are doing excellent work. India is thankful to you all. What is your message for the citizens in this fight against COVID-19? Yes, sir. Being a responsible citizen, I would really like to tell something like please be humble to your neighbours and early testing and proper tracking help us to reduce the mortality rate. And moreover, please if you find any symptoms, isolate yourself and consult nearby doctors and get treated as early as possible. So community need to know awareness about this disease and be positive, don't be panic and don't be stressed out. It wasn't the condition of the patient. We are thankful to our government. Proud to have a vaccine also. I am already vaccinated. With my own experience, I wanted to tell the citizens of India, no vaccines provides 100% protections immediately. It takes time to build immunity. Please don't be scared to get vaccinated. Please vaccinate yourself. There is a minimal side effects and I want to deliver the message like stay at home, stay healthy. Avoid contact with the people who are sick and avoid touching the nose, eyes and mouth unnecessarily. Please practice physical distancing, wear mask properly, wash your hands regularly and home remedies you can practice in the house. Please drink Ayurvedic Khada, take steam inhalation and mouth galling every day and breathing exercise so you can do it. And one more thing, last and not least, please have a sympathy towards frontline workers and professionals. We need your support and cooperation. We will fight together. We will get through with the pandemic. This is what my message to the people, sir. Thank you, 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 sir. प्रेहम जी नमस्ते सर जी भाई प्रेहम आप अपने कारे के बारे में आपका जो अनुभव है वो भी बताईए मैं केट्स एंबुलेंस में ड्राइवर की पोस्ट पे हूँ और जैसी कंट्रोल हमें एक टैप पे कोल देता है एक सो दो से जो कोल आती हैं मूव करते हैं पेश स्मार्क स्पैन के पेशेंट को जहां वो ड्रोप करने के लिए कहते हैं जो भी उस्पिडल में हम जल्दी से जल्दी उनको ड्रोप करते हैं आपको तो वैक्शिन की दोनों डोड लग गई होगी बिबकुल सर तो दूसरे लोगों को वैक्शिन लगवाएं है इसके लिए अपका क्या संदेश है सर बिबकुल सभी को ये डोस लगवानी चाहिए और अच्छी ही है फैमिले के लिए भी अब मुझे मेरी ममी कहती है ये नोकरी छोड़ दो मैंने बोला ममी अगर मैं भी नोकरी छोड़ के बैढ़ जाऊंगा तो सब और पेशेंट को कैसे कौन छोड करें सब नोकरी छोड़ छोड़ के जा रहे हैं ममी मुझे बोलते ही कि बिटा ये नोकरी छोड़ दे मैंने बोला नहीं ममी मैं नोकरी नहीं छोड़ूगा प्रेम जी मा को दूखी मत करना नहीं समझाना हां जी लेकिन ये जो आपने मावाली बात बताई ना हां जी बहुत ड्राइवर भी कितना बड़ा रिस्क लेकर के काम कर रहे हैं और हर एक की मां क्या सोचती है ये बात जब स्रोताओं तक पहुंचेगी मैं जुरूर मानता हूं कि उनको भी दुल को छू जाएगी प्रेम जी बहुत-बहुत धन्यवाद आप एक प्रकार से प्रेम की गंगा ब तो आज अपना जीवन दाओं पर लगा कर लोगों की सेवा कर रहे हैं कोरोना के खिलाब इस लड़ाए में जितने भी जीवन बच रहे हैं उसमें एंबुलेंस डावर्स का भी बहुत-बड़ा योगदान है प्रेम जी आपको और देश भर में आपके सभी साथ्यों को मैं बहुत-बहुत साधुआद देता हूँ आप समय पर पहुंचते रहिए जीवन बचाते रहिए मेरे प्यारे देश वासियों ये सही है कि कोरोना से बहुत लोग संकरमिद हो रहे हैं लेकिन कोरोना से ठीक होने वाले लोगों के संक्यावी उतनी ही जादा है गुरुगराम क प्रिती चतुरवेदी जी ने भी हाली में कोरोना को हराया है प्रिती जी मन की बात में हमारे साथ जूट रही है उनके अनुभव हम सब के काफी काम आएंगे प्रिती जी नमस्ते मैं ठीक हूं जी सबसे पहले तो मैं आपकी कोविड-19 से सफलता पुरवक लड़ने के होगा मेरी कामना है आपका स्वास्त और तेजी से बहतर हो प्रिती जी यह सिर्फ आपके पुरेवार में आपी का नंबर लगा कि परिवार के और सदेश्य भी इसमें फस गए नहीं नहीं सर मैं अकेली ही हुई थी अच्छा मैं चाहूंगा आप अपने इस पीड़ा के उनको भी ऐसे समय कैसे अपने आपको सम्वालना चाहिए इसका मारदर्शन मिलेगा जरूर सर इनिशली स्टेज में मेरे को बहुत सुस्की सुस्की आया और उसके बार ना मेरे गले में थोड़ी सी खराश होने लगी तो उसके बार ना मेरे थोड़ा सा में को लगा कि यह स अपका परिवार बज गया है आपके क्विक एक्शन के करा जी सर बाकी सब का भी विबाद में कराया था बाकी सब नेगेटिव से मही पॉजिटिव से पहले मैंने अपने आपको आइसुलेट कर लिया थे एक रूम के अंदर अपनी जरूरत का सारा समान रखे उसको मैं अब भोजन वखेरा लेती थी से मैंने हेल्डी पूर जो कि प्रोटीन रिच डाइब थी वो लिया मैंने मैंने बहुत सारा फ्यूड लिया मैंने स्टीम लिया गार्गिल किया और होट वाटर लिया मैंने दिन भार मैं इन सब चीजों को ही अपने उस दीवन में लेती आई से बाहर निकल आई आप अपने स्वास के लिए इसके देख्भान के लिए अभी क्या कर रही है मैंने काड़ा अभी ले रही हूं और अपनी इम्मूनिटी बूस्ट रखने के लिए मैं अच्छा हेल्डी फूद खा रही हूं अभी जो कि मैं बहुत अपने आपको नेगले आप स्वस्त रहें आपके परिवार के लोग स्वस्त रहें मेरी आपको बहुत बहुत शुबकामना है मेरे पहरे देश्वासियों जैसे आज हमारे मेडिकल फिल्ड के लोग फ्रंट लाइन वरकर्स दिन रात सेवाकारियों में लगे हैं वैसे ही समाज के अन्य लोग भी इस समय पीछे नहीं है देश एक बार फिर एक जूट होकर कोरोना के खिलाप लड़ाई लड़ रहा है इन दिनों में देख रहा हूं कोई कॉरंटाइन में रह रहे हैं परिवारों के लिए दवा पहुचा रहा है कोई सबजियां दूद फल आधी पहुचा रहा है कोई एम अंगठन आगे आकर दूसरों की मदद के लिए जो भी कर सकते हैं वो करने का प्रयास कर रहे हैं इस बार गावों में भी नई जागरूता देखी जा रहे हैं कोवीड नियोमों का सक्ति से पालन करते हुए लोग अपने गावों की कोरोना से रक्षा कर रहे हैं जो लोग ब जवान सामने आये हैं जो अपने क्षेत्र में कोरोना के केस न बढ़ें इसके लिए स्थानिये निवास्यों के साथ मिलकर प्रयास कर रहे हैं यानि एक तरब देश दिन रात अस्पतालों वेंटिलेटर्स और दवाईयों के लिए काम कर रहा हैं तो दूसरी और देश्वा प्रयास देती हैं यह जो भी प्रयास हो रहे हैं समाज की बहुत बढ़ी सेवा है इस समाज की शक्ति बढ़ाते हैं मेरे पहले देश्वासियों आज मन की बात की पूरी चर्चा को हमने कोरोना महामारग पर ही रखा क्योंकि आज हमारी सबसे बड़ी प्रात्मिकता है इस बिमारी को हराना आज भगवान महवीर जैंती भी है इस अवसर पर मैं सभी देश्वाशों को शुबकामनाई देता हूँ भगवान महवीर के संदेश हमें तप और आत्मसंयम की प्रेणा देते हैं अभी रमज्ञान का पवित्र महेना भी चल रहा है आगे बुद्ध पुर्णिमा भी है गुरु तेग बहदूर जी का चार सोवा प्रकास परव भी है एक महत्वपुन दीन पोची से बोईशाक टैग और जैंतिका है यह सभी हमें प्रेणा देते हैं अपने कर्तव को निभाएंगे संकट से मुक्त होकर भविश के रास्ते पर उतनी ही तेजी से आगे बढ़ेंगे इसी कामना के साथ मैं आप सभी से एक बार फिर आग्रह करता हूं कि वैक्सिन हम सब को लगवाना है और पूरी सावधानी भी रखनी है दवाई भी कड़ाई भी इस मंत्र को कभी भी नहीं भूलना है हम जल्द ही साथ मिलकर इस आपदा से बाहर आएंगे इसी विश्वास के साथ आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद नमस्ट अनुरागानिकी आम्मा आदर्शम आरुग्यानिकी स्रीशाही वोम्योस तोर्साइंड क्लेनिक अनुभवम अरहत अन्कित भावंकल डाक्टरलजी टिकिस्टा अन्नीरकाल आरुग्य समस्यलकु नम्मकमैन यम्पिका स्रीशाही होम्योस तोर्साइंड क्लेनिक डाइबेटिस, कीलनोपुलू, सयाटिका, वेन्नुमुकत समस्यलू, तैरायक, निद्रलेमी, माणिसिक समस्यलू, रुत्तु समस्यलू, अन्नीरकाल दीक्क कालिक व्याधुलकु प्रच्चिलिक होम्यो वैध्यम। अंडरिकी अंधुपाटुलू अंतर्च्यतिय होम्यो वैध्यम, स्रीशाही होम्यो स्टोर्स अन्न क्लेनिक। नी आरोग्य समस्य येधेना, इपड़ु परिश्कारं साथ्यम। अधिन चाल सुना, फोल मंबर्स 90 00751751, मर्यो 90 00422525